Okay guys, so welcome back. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे, that is Makka of life sciences. दोस्तों, आज का जो सेशन है वो काफ़ी स्पेशल है। आज स्टार्ट हो रहा है हमारा lecture series for the CSIR JRF NET life sciences के लिए, और इसमें सबसे पहला जो सेशन मैं लेने जा रहा हूँ वो developmental biology का लेने जा रहा हूँ, जिसमें मैं आपको करवाऊंगा sea urchin. तो जैसे कि आपने स्लाइड देख ली होगी पहली, आप में से जो भी लोग स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हैं तो कृपया अपने नोटबुक को, रफ कॉपी को या फेयर कॉपी को, जिसमें भी आप अपने नोट्स बनाते हैं उसको रेडी रखिएगा, पेन के साथ, पेंसिल के साथ, और एक एक करके आप पॉइंट नोट डाउन कर सकते हैं मेरे साथ साथ, चाहे तो आप रिकॉर्डिंग के टाइम भी कर सकते हैं, तो जैसे भी आपको ठीक लगे। तो शुरू करने से पहले एक बार मैं चेक कर लेता हूँ सब कुछ ठीक है या नहीं। तो जस्ट गिव मी वन सेक। मेरी आवाज़ आपको आ रही है क्या? आप मुझे कमेंट सेक्शन में एक बार बता सकते हैं guys if I am audible और नॉट, ताकि मुझे पता रहे कि हाँ भाई आवाज़ आ रही है मेरी आपको। पढ़ना चाहते हैं तो कृपया शुरू करें। ओके, तो देखिए ध्यान से सुनिएगा, हमारा जो आज का सेशन है गाइस वो है CSIR के लिए। ये CSIR के लिए एप्लीकेबल है। CSIR के अलावा कोई भी एग्जाम आप दो, चाहे वो IIT-JAM आप दो, गेट दो, ICMR दो, DBT दो, MSc का कोई एंट्रेंस दो या PhD का कोई भी एंट्रेंस दो, जहां जहां डेव बायो आती है और जहां जहां sea urchin आता है, ये सब में काम आएगा। ठीक है, चलिए, तो sea urchin का जो हमें केस पढ़ना है CSIR में, वो हमें पढ़ना है sea urchin की fertilization. तो आइए समझते हैं पहले, तो sea urchin है कौन? देखो, sea urchin एक ऑर्गेनिज्म है जो बिलोंग करता है आपका एकाइनोडर्मेटा से। तो बेसिकली ये एक प्रकार का एकाइनोडर्मेटा है। तो आपने पढ़ा होगा एनिमल बायोलॉजी में या जूलॉजी में अलग-अलग आपकी फाइलम्स होते हैं। तो एकाइनो मीन्स आपका होता है स्पाइन यानी कांटे, और डर्मा का मतलब होता है स्किन, यानी स्पाइनी स्किन्ड एनिमल्स। तो ये उसमें आता है।
इसकी इमेज आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। ये समुद्र में रहने वाला एक जंतु है, इसीलिए कह देते हैं Sea urchin. ठीक है, इस तरह से नजर आता है ये। आगे चलते हैं, तो हमें इसमें पढ़नी है fertilization. Fertilization का टॉपिक है आज हमारा। देखिए fertilization आपको पता क्या होता है? बिल्कुल आसान शब्दों में अगर देखें, sperm और एग का फ्यूजन, यानी जब sperm और एग आपस में फ्यूज करेंगे तो मैं मैं ये कहूंगा कि जी यहां पे fertilization हो रही। Sea urchin के केस में हमें सबसे पहले बात करेंगे इसके एग के स्ट्रक्चर की, यानी जो sea urchin का अंडा है, एग है, वो कैसा नजर आता है। Sea urchin के एग में कुछ लेयर्स होती हैं। जैसे मान लो ये एक एग है, तो एग में एक लेयर है सबसे बाहर, उसके अंदर एक और लेयर है, उसके अंदर एक और लेयर है, इस तरह से। तो सबसे पहले हम लेयर्स की बात करेंगे। एक लेयर है जिसका नाम है egg jelly. क्या नाम है? Egg jelly. ये जो लेयर होती है ये आउटर मोस्ट होती है, यानी सबसे बाहर की लेयर होती है ये एग में, सबसे बाहर की। ये बनी होती है ग्लाइकोप्रोटीन की, यानी कि इसमें होता है कार्बोहाइड्रेट और protein. It is a glycoproteinaceous layer, egg jelly. इसका फंक्शन क्या है? देखो इसके बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन इसका यह होता है sperm को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना। क्योंकि होता यह है दोस्तों, जो sea urchin होता है ना, वो समुद्र में होता है। समुद्र में sea urchin होगा जिसमें मेल भी होगा और फीमेल भी होगा। इसके अलावा समुद्र में हजारों तरह के जानवर होंगे, मतलब एनिमल्स वगैरह। अब उनके भी sperm हो सकते हैं, उनके भी एग हो सकते हैं, क्योंकि sea urchin में जो fertilization होती है वो बॉडी के बाहर होती है। तो याद रखना, the fertilization is external. Sea urchin में जो fertilization होती है वो बॉडी के बाहर होती है, एक्सटर्नल होती है। तो जब इतने सारे जानवर हैं, सबका sperm है, सबका एग है, तो पता कैसे चलेगा कि किस sperm को किस एग पे जाना है? यहां पे मदद करती है ये egg jelly. ये मैं आपको बताऊंगा, तो अभी आप ध्यान रखिए। अट्रैक्ट करती है, साथ ही साथ एक्टिवेट भी करती है sperm, और it is the outer most layer. सारे पॉइंट नोट डाउन नोट डाउन कर रहे हैं आप लोग, नोट डाउन कर लेना। चैनल पे अगर नए हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना प्लीज, ठीक है। अभी मैंने बताया सबसे बाहर की लेयर कौन सी थी, egg jelly, outer most. Egg jelly के जस्ट नीचे दूसरी लेयर होती है जिसे बोलते हैं vitelline envelope. क्या बोलते हैं? Vitelline envelope बोलते हैं। ये लेयर जो होती है ये बनी होती है एक्स्ट्रा सेल्यूलर मैट्रिक्स की, यानी ईसीएम।
यानी कि इसमें भी कई प्रकार के अलग अलग प्रकार के प्रोटीन्स वगैरह होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं इसमें। ये जो लेयर है एक तरह का फाइब्रस मैट बनाती है एग के चारों तरफ। फाइब्रस मैट का क्या मतलब है? फाइब्रस मैट का मतलब है, सपोज करो एक बॉल है, बॉल के चारों तरफ मैं एक जाल लगा दूं मैट, तो वो उसका काम करती है। तो ये एक फाइब्रस मैट बनाती है। इसका फंक्शन क्या है? इसका भी बड़ा इंपॉर्टेंट फंक्शन है। ये देती है species specific binding of the sperm. क्या मतलब है इसका? प्लीज मेरे वर्ड पे ध्यान देना, species specific binding of the sperm. इसका मतलब ये होता है, मान लो समुद्र के अंदर बहुत सारे sea urchin है और sea urchin की अलग अलग स्पीशीज है। मान लो sea urchin की स्पीशीज है ए और दूसरी स्पीशीज है बी। अब sea urchin की जो स्पीशीज ए है उसका sperm है, उसका एग है। जो बी है उसका अपना sperm है, उसका अपना एग है। तो यहां पे हम चाहते हैं ए स्पीशीज का sperm सिर्फ ए स्पीशीज के एग से फर्टिलाइज करे, वो किसी और से ना करे, क्योंकि अगर वो किसी और से कर जाएगा तो फिर फायदा ही क्या होगा, फिर तो कोई फायदा नहीं है। तो इसी चीज को इंश्योर करती है ये लेयर जिसका नाम है vitelline envelope. कैसे करती है ये मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। तो अभी आप सिर्फ इतना ही ध्यान रखना, ये स्पीशीज स्पेसिफिसिटी देती है, ठीक है। आगे बात करते हैं, इसकी लोकेशन तो बताई दी मैंने, it is located below the egg jelly, egg jelly के नीचे होती है और ये बनी होती है ग्लाइकोप्रोटीन्स की। इसमें भी प्रकार अलग अलग प्रकार के ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं। ये स्लाइड क्लियर है आपको? ओके, ये देखिए, ये है स्ट्रक्चर ऑफ एग। ये मैंने अभी एक छोटा सा स्ट्रक्चर दिखाया है, ये गिलबर्ट के अंदर मेंशन्ड है। जो भी मेरे डायग्राम है ज्यादातर गिलबर्ट से हैं सारे, क्योंकि उसी से एग्जाम में क्वेश्चन भी आता है आपका। तो ये देखिए, ये एग दिखाया जा रहा है। इस एग में ये एक आपका इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक इमेज है। यहां पे एक लेयर दिखाई दे रही होगी आपको, it is the vitelline envelope. Clear? आगे चलो, अब आगे बढ़ते हैं। अभी हम लेयर्स की बात कर रहे हैं दोस्तों, लेयर्स की। तो सबसे पहले कौन सी लेयर बताई मैंने? सबसे पहले बताई थी एग जेली, उसके नीचे क्या थी? Vitelline envelope, और इसके नीचे क्या आएगी vitelline envelope के? द प्लाज्मा मेम्ब्रेन या द सेल मेम्ब्रेन या द oolemma. Oolemma का मतलब भी होता है मेम्ब्रेन। तो इसके नीचे मेम्ब्रेन होती है। मेम्ब्रेन क्या है? मेम्ब्रेन एक जस्ट नॉर्मल मेम्ब्रेन होती है, जैसे हर सेल के अंदर होती है। ये ये फ्यूज करती है sperm की मेम्ब्रेन से। ये मैं बताऊंगा आगे जब मैं फ्यूजन पे आऊंगा। फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जाते हैं तो आता है सेल का कंटेंट।
सॉरी, सेल का कंटेंट मतलब साइटोसोल, यानी सेल के अंदर क्या-क्या है। तो सेल के अंदर जब हम जाते हैं सबसे पहले हमें मिलता है कॉर्टेक्स। ये कॉर्टेक्स क्या होता है, तो मैं आपको पहले कॉर्टेक्स समझाता हूं क्या होता है। देखो, आपको दिखाई तो दे रहा होगा यहां पे, सपोज करो ये सेल है, this is the cell. Cell के जस्ट नीचे जब आते हैं तो एक एरिया आता है, ये वाला, जिसको मैंने इस लाइन से शेड कर दिया है। The area I shaded by the lines. You will call this area as the cortical area और द कॉर्टेक्स। इस एरिया को कॉर्टेक्स बोलते हैं। और जब अंदर आ जाते हैं हम, यानी कि सपोज करो मैं अंदर आके इस वाले एरिया में आ गया, बीच वाले, तो इसे आप बोल सकते हैं मेड्यूला। आपने पढ़ा होगा कॉर्टेक्स एंड मेड्यूला, इस तरह से नाम आते हैं बायोलॉजी में, जूलॉजी में, एनिमल फिजियोलॉजी में, किडनी वगैरह में भी आते हैं, है ना। आपका कॉर्टेक्स बोलते हैं। तो जब सेल कंटेंट से जस्ट नीचे आते हो आप, तो आपको क्या मिलता है? कॉर्टेक्स। कॉर्टेक्स। लेकिन मैं कॉर्टेक्स की बात क्यों कर रहा हूं, ऐसा क्या खास है इसमें? कॉर्टेक्स के अंदर एक प्रोटीन एक्यूमुलेटेड होता है जो होता है जी एक्टिन। जी एक्टिन पढ़ा है सेल बायोलॉजी में, ग्लोब्यूलर एक्टिन। तो जस्ट नीचे आपका कॉर्टेक्स के एक प्रोटीन मिलता है जिसे बोलते हैं जी एक्टिन और ग्लोब्यूलर एक्टिन। मैं आगे बताऊंगा इसका क्या फंक्शन है। तो ये जो जी एक्टिन है और ग्लोब्यूलर एक्टिन है, ये करता क्या है? देखिए, जैसे ही fertilization हो जाती है, fertilization के जस्ट बाद ये जी एक्टिन पॉलीमराइज हो जाता है इनटू एफ एक्टिन्स। आपने पढ़ा होगा ग्लोबुलर एक्टिन जो है जी एक्टिन, इनकी पॉलीमराइजेशन हो जाती है और ये बना देते हैं फिलामेंटस एक्टिन, जो कि इस तरह से लंबे लंबे फिलामेंट होते हैं एफ एक्टिन के। तो ये एफ एक्टिन के फिलामेंट बनते हैं। अब इन एफ एक्टिन के फिलामेंट का फंक्शन क्या है? हालांकि इसके कई प्रकार के फंक्शन हैं, जो दो इंपॉर्टेंट फंक्शन हैं वो हैं आपके सेल डिवीजन। सेल डिवीजन में रोल है, क्योंकि जब sperm फर्टिलाइज करेगा एग से तो एग डिवाइड करेगा आगे चल के, एग में development होगी। डिवीजन के लिए माइक्रोट्यूब्यूल्स, माइक्रोफिलामेंट्स, साइटोस्केलेटन आपको चाहिए, तो ये मदद करेगा उसमें। इसके अलावा एग के सरफेस पे होते हैं माइक्रोविलाई।
माइक्रोविलाई इस तरह से होता है के सरफेस पे, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन। इनको भी बनाने में मदद करता है ये, और माइक्रोविलाई भी sperm की एंट्री के लिए बड़े जरूरी होते हैं। माइक्रोविलाई मदद करते हैं sperm को अंदर एंट्री लेने में। तो मैं आपको आगे समझाऊंगा ये चीजें। यहां तक का समझ में आ गया आपको? कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं मुझे समझ में आया कि नहीं। प्लीज सेशन को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, पहली बार चैनल पर आए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। और मुझे बताइए आपको आवाज आ रही है, समझ में आ रहा है, आर यू गेटिंग? कोई डाउट है तो पूछिए। क्लियर? ओके, आगे बढ़ता हूं मैं, ठीक है। नंदिता, तहसीन, मिलेनियर और बाकी के जो लोग हैं, देखिए अब आते हैं अगले स्ट्रक्चर पे। एक और स्ट्रक्चर मिलता है एग में जिसे बोलते हैं कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स। ये क्या होता है देखो, <clears throat> सपोज करो ये एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, this is the plasma membrane of egg. Egg की मेम्ब्रेन के जस्ट नीचे छोटे-छोटे वेसिकल लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जिन्हें बोला जाता है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स। ये नंबर में लगभग होते हैं पंद्रह हजार। एक नॉर्मल sea urchin के एग में लगभग पंद्रह हजार कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स होते हैं। इन कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स के अंदर भरे होते हैं बहुत सारे एंजाइम्स एंड प्रोटीन्स, और इनमें जो प्रोटीन होते हैं they are hydrolytic enzymes. What are hydrolytic enzymes? Hydrolytic enzymes किन्हें कहा जाता है? द वर्ड इज हाइड्रोलाइटिक, यानी लाइस करना, वाटर की प्रेजेंस में लाइसिस कर देना, यानी जो बायोमोलिक्यूल्स हैं, प्रोटीन्स हैं, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, लिपिड्स हैं, उनको तोड़ने वाले enzymes like proteases, proteinases, carbohydrases, lipases, like that. तो वो उसको कट कर देते हैं बाहर आके। किसको कट करते हैं आगे बताऊंगा, vitelline envelope को। तो देखिए कॉर्टिकल ग्रेन्यूल कहा जाता है उनको। आगे चलते हैं, यहां तक की कहानी आपको समझ में आ रही होगी मुझे उम्मीद है। ओके, तो मैं अभी कॉर्टिकल ग्रेन्यूल के बारे में ही आपको पॉइंट बता रहा हूं। अगला point, cortical granule membrane bound होते हैं। एग्जाम में कभी-कभी पूछ लेती है, एग्जाम में कभी-कभी ऐसी चीजें आ जाती हैं, which of the following organelle has a membrane, which of the following structure has a membrane. तो it has a membrane, membrane bound होते हैं। सेकंड, बनते कहां से हैं? They are derived from the Golgi bodies. Part B का क्वेश्चन, गोल्जी बॉडीज से बनते हैं ये, गोल्डी गोल्जी बॉडी बनाता है। होता क्या है इनके अंदर? They contain hydrolytic enzymes, और they are homologous to the acrosome of the sperm. आपने sperm के केस में पढ़ा होगा, sperm का केस पढ़ा है, sperm इस तरह से नजर आता है। अगर मैं इसका एक रफ डायग्राम बनाऊं तो उसका हेड होता है इस तरह से, मिडल पीस होता है और टेल होती है। तो उसका जो हेड होता है ऊपर एक स्ट्रक्चर होता है जिसे बोलते हैं द एक्रोसोम। क्या बोलते हैं? एक्रोसोम। उसके नीचे क्या होता है? द न्यूक्लियस, जिसमें जेनेटिक मटेरियल होगा। फिर होगा spiral mitochondria, then proximal centriole and the distal centriole, right. तो जो एक्रोसोम होता है इट कंटेन्स हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स। तो यहां पे यही बात बोली है, the acrosome of the sperm is homologous to the cortical granule of the egg. दोनों में ही क्या होते हैं? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं। Is that clear? आगे बढ़े, ये पॉइंट मैंने आपको बता दिया है। Sea urchin के एग में लगभग पंद्रह हजार ग्रेन्यूल्स होते हैं जिनमें हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स होते हैं। उसके अलावा और क्या-क्या होता है? उसके अलावा भी बहुत चीजें होती है, जैसे कि म्यूकोपॉलीसैकेराइड्स होते हैं, एडहेसिव ग्लाइकोप्रोटीन्स होते हैं, हाइलिन प्रोटीन्स होते हैं, वगैरह वगैरह। यानी बहुत कुछ होता है उसमें, मेनली एंजाइम्स होते हैं। आपकी स्क्रीन पे एक ट्रांसमिशन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपिक इमेज है, किसकी? The cortical granule. Cortical granule की एक इमेज दिखाई दे रही है आपको, देख सकते हैं। तो ये देखिए, यहां पे आपको दिख रही है सेल मेम्ब्रेन, यहां पे आप देख सकते हैं माइक्रोविलाइज, vitelline envelope है, और ये जो दिख रहा है ये पिज्जा जैसा, this is the cortical granule. तो इस पूरे स्ट्रक्चर के अंदर ये सर्कुलर स्ट्रक्चर है, इसकी अपनी मेम्ब्रेन है, इसकी खुद की मेम्ब्रेन है और अलग से प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी है। तो जब इसका कंटेंट बाहर आता है तो ये फ्यूज करता है with the membrane of the egg, egg की मेम्ब्रेन से फ्यूज कर जाता है, and there is a exocytosis of the content of the cortical granule. ठीक है, is that clear? Am I clear? Okay, तो चलिए समराइज करते हैं दोस्तों, अब तक जो पढ़ा है हमने समराइज कर देते हैं। तो स्क्रीन पे देखिए आप, समराइज कर रहा हूं मैं। क्या देख रहे हो स्क्रीन पे? एग का स्ट्रक्चर है। तो अब तक क्या देख लिया? एग में सबसे बाहर है egg jelly sea urchin में, egg jelly के जस्ट नीचे है vitelline envelope, उसके जस्ट नीचे है सेल मेम्ब्रेन, उसके नीचे है सेल कॉर्टेक्स, जिसके अंदर है कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स, और क्या है? जी एक्टिन।
जी एक्टिन है जो sperm की एंट्री के बाद एफ एक्टिन बना देता है, और एफ एक्टिन से फिलामेंट बनते हैं जो कि सेल डिवीजन में मदद करते हैं और sperm की एंट्री में भी मदद की जाती है। अंदर आता है sperm. आगे बताऊंगा मैं क्या होता है ये। इसके अलावा अंदर न्यूक्लियस भी है। तो अभी तक मैंने इतना कुछ बता दिया है, नोट डाउन करते रहना। ये स्कीमेटिक रिप्रेजेंटेशन है एग की। ये देखो यहां पे आप देख रहे हैं पूरा sea urchin का एग है और it is surrounded by many many sperms. तो ये आपको जो दिख रहे हैं ये these are the sperms. तो ये कोशिश कर रहे हैं अंदर जाने की और जो पहले चला गया वो जीत गया। तो मैं बताऊंगा आगे आप, आगे आपको कि किस तरह से जीत होती है sperm की, यहाँ पे किस तरह से sperm अंदर जाता है। नाउ कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट पढ़ते हैं एग के बारे में जो कि इंपॉर्टेंट है। अभी तक एग के बारे में मैंने आपको क्या क्या बता दिया। अभी तक एग के बारे में मैंने आपको बता दिया कि एग में लेयर कौन सी है, लेयर किस चीज से बनी है और एंड में आपके कॉर्टिकल ग्रेन्यूल हैं। फिर हम आते हैं एग के कंटेंट में, एग के अंदर क्या क्या है। तो अगर एग की बात करें, एग के पूरे के पूरे साइटोप्लाज्म को या प्रोटोप्लाज्म को, उसमें बहुत सारी चीजें मिलती हैं। नंबर वन प्रोटीन्स, जिसमें होते हैं यॉक के प्रोटीन्स। तो जो यॉक होता है वो न्यूट्रिएंट का एक सोर्स होता है, याद रखना। एग, एग के अंदर जो यॉक होता है वो एक न्यूट्रिटिव सब्सटेंस होता है, उसमें न्यूट्रिशन भरा होता है और वो development में मदद करता है after the fertilization. Clear? Then उसके बाद क्या होता है एग में, आर आर एन ए और टी आर एन ए और एम आर एन ए, ये सब क्यों है एग में? एग में पहले से ही होते हैं R R N A, T R N A, M R N A. ये तीनों M R N A, I am sorry, ये तीनों आर एन ए ट्रांसलेशन में मदद करते हैं। तो एग के अंदर जो एम आर एन ए होते हैं वो इसीलिए होते हैं ताकि इमीडिएटली सिंथेसिस हो पाए। क्योंकि देखिए होता यह है, जब sperm फर्टिलाइज करता है एग से तो तुरंत fertilization के बाद development की जरूरत होती है, जिसका मतलब है नए प्रोटीन बनाने पड़ेंगे, मेंटेन करने पड़ेंगे, सेल डिवाइड करना पड़ेगा। इन सब के लिए चाहिए नया नया प्रोटीन। और नए नए प्रोटीन आते हैं कहां से? एमआरएनए की ट्रांसलेशन से। और एमआरएनए कहां से आता है? ट्रांसक्रिप्शन से। तो इतना टाइम नहीं है सेल पे कि वो ट्रांसक्रिप्शन करे और फिर बनाए, इसीलिए उसके पास पहले से ही एमआरएनए प्रेजेंट होते हैं जो इमीडिएटली ट्रांसलेशन में चले जाते हैं और देते हैं मैटरनल इफेक्ट। आपको याद आ रहा है आपने पढ़ा था ड्रोसोफिला की developmental biology में, उसमें बाइकॉइड और नैनोस के एमआरएनए पहले से ही मिलते हैं जो बस ट्रांसलेट कर जाते हैं fertilization के बाद। समझ में आ रहा है?
ठीक है ना, तो ये है। देन अगला है मॉर्फोजेनेटिक फैक्टर्स। इसके अलावा मॉर्फोजेनेटिक फैक्टर्स भी होते हैं। मॉर्फोजेनेटिक फैक्टर्स का मतलब है कुछ ऐसे प्रोटीन जो development के बाद मदद करते हैं सेल को इधर उधर मूव करने में, सेल की ग्रोथ करवाने में। एंड इसके अलावा और होते हैं प्रोटेक्टिव केमिकल्स जो प्रोटेक्शन देते हैं एग को from many things like UV radiation. अगर एग के ऊपर कोई यूवी रेडिएशन आ रहा है तो उसे प्रोटेक्शन मिल जाती है। डीएनए रिपेयर एंजाइम्स, डीएनए में अगर कोई डैमेज है तो उसे रिपेयर कर देगा। तो ये सारी चीजें भी एग में मिलती हैं। आगे चले, ये क्लियर है कि नहीं, जल्दी बताइए। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम sperm की development पे कि sperm कैसे डेवलप करता है। देखिए sperm की development में क्या होता है, सबसे पहले एक सेल होता है जिसे आप कह सकते हैं स्पर्मेटिड, क्योंकि जब sperm डेवलप करता है तो अलग-अलग स्टेजेस आती है। स्पर्मेटिड्स जो आगे चल के बनाता है डेवलपिंग स्पर्माटोजोआ, स्पर्मेटोजोआ। एक sperm में क्या-क्या चीजें होती है जो मेन होती है? एक्रोसोमल वेसिकल मेन होती है, न्यूक्लियस मेन होता है हैप्लॉइड, माइटोकॉन्ड्रियाज होते हैं मेन, और बाकी और स्ट्रक्चर लाइक सेंट्रियोल और फिर उसकी टेल, ये सब आता है इसी एक सेल से। तो क्या-क्या होता है, इस सेल का अपना साइटोप्लाज्म होता है, अपना न्यूक्लियस होता है, माइटोकॉन्ड्रिया होगा, सेंट्रियोल होगा, गोल्जी होगा। ये सारे स्ट्रक्चर अपने आप को रीऑर्गेनाइज करते हैं, रीअरेंज करते हैं और इस स्ट्रक्चर में लेके आते हैं। जैसे आप देख सकते हैं न्यूक्लियस के पास आ जाता है गोल्जी बॉडी, और गोल्जी बॉडी से बनता है आपका क्या, एक्रोसोम। तो याद रखना, जैसे एग के अंदर कॉर्टिकल ग्रेन्यूल बन रहे थे गोल्जी बॉडी से, उसी प्रकार sperm का एक्रोसोम भी गोल्जी बॉडी से डिराइव होता है। देन सेंट्रियोल न्यूक्लियस के दूसरी साइड आ जाता है जिससे फ्लैजिलम निकलता है, और धीरे धीरे करते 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 साइटोसोल कंज्यूम हो जाता है और ये पूरा sperm की शेप ले लेता है। तो इस तरह से sperm की development होती है। ठीक है, <clears throat> आगे चले। अब हम बात करते हैं fertilization के स्टेप्स की, कि fertilization के स्टेप्स क्या-क्या हैं और कैसे-कैसे होते हैं। ठीक है, तो देखो मैं इसका ओवरव्यू दे रहा हूं अभी आपको, इसका ओवरव्यू दे रहा हूं, बाकी डिटेलिंग में मैं साथ-साथ जाता रहूंगा। तो सेशन को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो।
देखो, सबसे पहला स्टेप होता है Chemoattraction. क्या होता है? Chemoattraction. यानी कि कहने का मतलब ये है, ये रहा एग और मान लो ये रहा sperm. तो सबसे पहला स्टेप होता है sperm एग की तरफ अट्रैक्ट हो जाता है, अट्रैक्शन हो जाता है। अट्रैक्शन के टाइम में होता क्या है, एग जो है कुछ सॉल्यूबल मॉलिक्यूल्स को सिक्रीट करता है, क्योंकि इतने बड़े समुद्र के अंदर, पूरे सी के अंदर एग को कैसे पता लगेगा कि sperm कहाँ है और sperm को कैसे पता लगेगा कि एग कहाँ है। इसके लिए एग क्या करता है, कुछ मॉलिक्यूल्स को एनवायरनमेंट में सिक्रीट करता है। ये मॉलिक्यूल sperm सेंस करता है और उसके कंसंट्रेशन के आधार पे खींचा चला जाता है वो एग की तरफ। तो सबसे पहले होता है Chemoattraction, फिर जाके बाइंडिंग हो जाती है। बाइंडिंग होने के बाद होता है releasing the content of the acrosome. तो जब sperm बाइंड कर जाता है एग जेली से, उसके बाद वो अपना कंटेंट रिलीज करता है, ठीक है। देन जैसे ही कंटेंट रिलीज होता है वो डाइजेस्ट करता है एग जेली को, एग जेली की डाइजेशन होती है और डाइजेशन करते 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 वो पहुंच जाता है vitelline envelope के पास। यानी सबसे पहले तो वो एग जेली से बाइंड करेगा, कंटेंट रिलीज होगा, डाइजेस्ट करेगा और फिर पहुंचेगा vitelline envelope पे, vitelline envelope से बाइंड करेगा और फिर क्रॉस करके जाएगा आगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे, ठीक है जी। देन आगे देखो अगला स्टेप क्या होता है। अगला स्टेप यही है कि जब वो vitelline envelope से बाइंड कर जाएगा तो उसे क्रॉस करेगा। जैसे ही क्रॉस कर देगा vitelline envelope को, अगली लेयर कौन सी है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो फिर होगी fusion between the egg and the sperm plasma membrane. और इस फ्यूजन के बाद क्या होगा, sperm का न्यूक्लियस एग के न्यूक्लियस से फ्यूज कर जाएगा, जिससे बन जाएगा आपका डिप्लॉइड जाइगोट और development चालू हो जाएगा। ये समझ में आया? बताइए मेरे को कमेंट सेक्शन में, ये क्लियर हुआ कि नहीं। ओके स्टाइलिश बॉय रवि, मैं उम्मीद करता हूं मैं और ज़्यादा इंप्रूव करूंगा अपनी क्लास को ताकि आपको समझ में आए। आपके ब्यूटीफुल कमेंट का बहुत बहुत धन्यवाद Ravi, thank you so much. तो मुझे उम्मीद है कि आप और मेहनत करेंगे और और आगे बढ़ पाएंगे आने वाले लेसन्स में, ठीक है। बाकी लोग बताइए क्लियर हुआ कि नहीं?
क्लियर और नॉट? ओके, चलिए आगे चलता हूं फिर मैं अगली स्लाइड की तरफ। देखो इस वाले डायग्राम को ध्यान से देखो आप, ये देखो इस वाले डायग्राम में यही बताया है कि किस तरह से sperm आपका अट्रैक्ट होता है एग की साइड और किस तरह से डाइजेस्ट करता करता आगे बढ़ता है। तो सबसे पहले आप देखिए, sperm सबसे पहले कांटेक्ट करेगा egg jelly से, तो पहले खींचा चला जाएगा और जाके बाइंड कर जाएगा। यहां पे आप देख सकते हैं बाइंडिंग हो गई है। उसके बाद होगी एक्रोसोमल रिएक्शन, यानी sperm का सारा कंटेंट रिलीज हो जाएगा। कंटेंट में है एंजाइम्स हाइड्रोलाइटिक, वो क्या करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं egg jelly को। तो वो egg jelly को डाइजेस्ट करते करते आगे पहुंचेंगे और sperm के लिए एक रास्ता बनाएंगे। तो sperm एक होल क्रिएट करेगा यहां छोटा सा, और उस होल के जरिए अंदर चला जाएगा। Then जब वो डाइजेस्ट कर देगा egg jelly को, तो वो पहुंच जाएगा कहां, vitelline envelope पर, और vitelline envelope से फिर वो बाइंड कर जाएगा। यहां पर होगी स्पीशीज स्पेसिफिक इंटरैक्शन। हालांकि स्पीशीज स्पेसिफिक इंटरैक्शन यहां भी हो रही है। Sea urchin के अंदर स्पीशीज स्पेसिफिक इंटरैक्शन बहुत सारे आपके स्टेजेस पर होती है, जिसमें इंपॉर्टेंट स्टेज आपके हैं एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स वाला egg jelly का सबसे पहले लेयर, फिर vitelline envelope का है। एंड then जब ये बाइंड कर जाएगा vitelline envelope से तो क्रॉस कर जाएगा और फिर मेम्ब्रेन के साथ फ्यूज कर जाएगा। तो अगला स्टेप होगा फ्यूजन विद द मेम्ब्रेन। ठीक है जी, यहां तक क्लियर हो गया सबको? आगे चलूं? ओके, अब देखो, अब आते हैं यहां पे, ये देखिए, अब हम क्या करते हैं दोस्तों, थोड़ा डिटेल में जाते हैं। ये मैंने जो भी स्टेप आपको बताए अभी, इनको हम डिटेल में देखते हैं कैसे होते हैं। ठीक है, तो मैं अभी आपको बताने वाला हूं the chemoattraction of sperm toward the egg. Sperm egg की तरफ किस तरह से कीमो अट्रैक्ट होता है, किस तरह से वो आगे चला जाता है। देखिए, ये बात मैंने आपको शुरू में ही बताई थी कि sea urchin में जो fertilization होती है वो एक्सटर्नल होती है, बताई थी। एक्सटर्नल का मतलब है बॉडी के बाहर। तो मान लो ये समुद्र है, सी, सी, सी के अंदर यहां पे एक sea urchin है, let us say this is the female sea urchin, और एक यहां पे sea urchin है।
male sea urchin. तो जो मेल sea urchin होगा वो अपना sperm रिलीज करेगा और फीमेल sea urchin अपना एग रिलीज करेगा, और sperm एग की तरफ क्या हो जाएगा, कीमो अट्रैक्ट। तो ये वाला स्टेप है ये। लेकिन यहां पे एक सवाल उठता है, जो सवाल मैंने पहले भी उठाया। क्या सवाल उठता है? सवाल ये उठता है कि जो समुद्र है, जो एनवायरनमेंट है, उसमें तो और भी कई प्रकार के जंतु हैं जिसमें दूसरे तरह के एनिमल्स हैं, और दूसरे एनिमल छोड़ो उसमें दूसरे तरह के sea urchin भी हैं। कुछ ऐसे sea urchin होंगे जो डिफरेंट स्पीशीज होंगे, कुछ ऐसे होंगे जो क्लोजली रिलेटेड होंगे, बिल्कुल क्लोज, और कुछ ऐसे होंगे जो बिल्कुल सेम होंगे। तो इन सब में आपको फाइंड आउट करना है सेम वाला, सेम फाइंड आउट करना है, अलग नहीं करना। तो यहां पे दो क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं। पहला क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं क्या कह रहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है how can sperm and egg meet in such a diverse condition. इतनी डाइवर्स कंडीशन में कैसे sperm और एग आपस में मीट कर लेते हैं। दूसरा question, how can sperm be prevented from attempting to fertilize egg of another species. तो कैसे कोई sperm प्रिवेंट हो जाता है या उसे रोक दिया जाता है कि वो किसी दूसरे एग को फर्टिलाइज ना करे, ऐसा कैसे इंश्योर होता है? तो आइए हम इसी पे चर्चा करते हैं। एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आए हैं। देखिए, इसके पीछे बेसिकली दो मेजर मैकेनिज्म इन्वॉल्व है। There are two major mechanism involved in this problem. पहला है स्पीशीज स्पेसिफिक sperm attraction, यानी कि sperm जो है वो स्पेसिफिकली सेम स्पीशीज का sperm सेम स्पीशीज की एग की तरफ ही जाता है, not even the closely related one. और दूसरा है स्पीशीज स्पेसिफिक sperm एक्टिवेशन। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह होता है दोस्तों कि sperm जो है एक्टिवेट हो जाता है। एक्टिवेट का मतलब है उसके अंदर मूवमेंट आ जाती है, उसके अंदर मोटिलिटी आ जाती है, और वो मोटिलिटी आती है सिर्फ और सिर्फ सेम स्पीशीज से। और जब वो मोटाइल हो जाता है तभी वो जा पाता है टुवर्ड द एग। तो इसीलिए sperm एक्टिवेशन यानी acquire of motility and sperm attraction, यानी sperm का चले जाना टुवर्ड द एग। यहां तक क्लियर हो गया है ना? आगे चलते हैं।
सबसे पहले बात करते हैं, अब ध्यान से सुनना, थोड़ा हम और डिटेल में जाने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं sperm अट्रैक्शन का, कि sperm का अट्रैक्शन कैसे होता है एग की तरफ। देखिए sperm का अट्रैक्शन एग की तरफ होता है बाय द chemotaxis. ये chemotaxis क्या होता है? Chemotaxis का मतलब है, कीमो का मतलब है केमिकल, कीमो मींस केमिकल, और टैक्सिस मतलब मूवमेंट या मूवमेंट टुवर्ड्स द केमिकल। जैसे फॉर एग्जांपल कोई केमिकल है एक्स, उस केमिकल की कंसंट्रेशन यहां पे ज्यादा है और दूसरे पॉइंट पे इसकी कंसंट्रेशन कम है, यहां ज्यादा है और यहां कम है। तो यहां पे मान लो sperm है, तो sperm इसकी लो कंसंट्रेशन को सेंस करेगा और लो से हाई की तरफ मूव करेगा। तो इसे बोल सकते हो आप chemotaxis, यानी केमिकल ग्रेडियंट की तरफ आकर्षित हो जाना। ठीक है, इज दैट क्लियर? लेकिन chemotaxis का जो मैकेनिज्म है वो डिफरेंट होता है डिफरेंट स्पीशीज में, अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में chemotaxis का तरीका अलग होता है। जैसे sea urchin का केस है, ये मैं बताऊंगा अभी, उसी तरह ह्यूमन का केस है उसमें अलग होता है। जब मैं ह्यूमन की बारे में क्लास लूंगा तो वहां पे बताऊंगा। तो sea urchin के केस में क्या होता है, जो एग होता है वो एक केमिकल को सिक्रीट करता है। ठीक है, आगे चलते हैं। सबसे पहले शुरू से शुरू करते हैं। देखिए होता यह है, जो sea urchin है एक एनिमल है। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। Sea urchin एक एनिमल है, मान लो ये है मेल, मेल, मेल के अंदर होता है एक ऑर्गन जिसे बोलते हैं टेस्टिस। तो इसमें भी टेस्टिस है। टेस्टिस में डेवलप होते हैं sperm. जब टेस्टिस में sperm जो होते हैं और टेस्टिस से जो बाहर आ जाते हैं, जब sperm टेस्टिस से बाहर आ जाते हैं एनवायरनमेंट में, इस प्रोसेस को बोला जाता है स्पॉनिंग। तो please remember the term, the term is spawn, S S P A W N E D, spawned या स्पॉनिंग। तो स्पॉनिंग का मतलब होता है release of the sperm from the testis. तो स्पॉनिंग हो जाती है। देखिए होता यह है, जब sperm एनवायरनमेंट में आते हैं यानी वाटर में आते हैं फ्रॉम द बॉडी, sperm हो जाते हैं एक्टिवेट।
एक्टिवेट का मतलब sperm में आ जाती है मोटिलिटी। यानी कि इसका मतलब यह हुआ, जब sea urchin का sperm उसकी बॉडी में होता है तो वो मोटाइल नहीं होता। ध्यान रखना, sea urchin का sperm जब sea urchin के टेस्टिस में होगा वो मोटाइल नहीं होगा। वो मोटाइल कब बनेगा? जब वो एनवायरनमेंट में आएगा। अब ऐसा क्या होता है टेस्टिस में और एनवायरनमेंट में जिससे उसके अंदर मोटिलिटी आती है? टेस्टिस के अंदर जो होता है वो पीएच होता है 7.2 के आसपास, दैट इज लो पीएच। और लो पीएच इसलिए होता है क्योंकि टेस्टिस में होती है higher concentration of carbon dioxide. तो टेस्टिस में हायर कंसंट्रेशन होती है कार्बन डाइऑक्साइड की, जिससे पीएच हो जाता है कम, अराउंड पीएच 7.2, जो कि sperm की मोटिलिटी के लिए अच्छा नहीं होता। जैसे ही sperm आता है एनवायरनमेंट में यानी वाटर में, वहां पे पीएच होता है हाई, अराउंड 7.8, अप्रोक्सीमेटली 8 मान सकते हो आप इसे। तो हाई पीएच से क्या होती है, sperm में मोटिलिटी आ जाती है। तो ध्यान रखना, in the case of sea urchin, sea urchin के केस में sperm के अंदर मोटिलिटी पीएच से आती है, पीएच से, और वो भी हाई पीएच एनवायरनमेंट का। ठीक है, क्लियर हुआ ये? कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं क्लियर हुआ या नहीं। तो ये हाई पीएच करता क्या है, इस हाई पीएच का क्या रोल है? ये हाई पीएच क्या करता है, एक्टिवेट करता है प्रोटीन को जिसका नाम है डाइनिन एटीपीएज। डाइनिन एटीपीएज, डाइनिन का मतलब डाइनिन एक मोटर प्रोटीन होता है जो माइक्रोट्यूब्यूल्स वगैरह में मूवमेंट कॉज करता है। एटीपीएस यानी एटीपी को हाइड्रोलाइज करेगा और काम करेगा। तो ये एक्टिवेट हो जाता है, एटीपी को हाइड्रोलाइज करता है और फ्लैजिला में मूवमेंट आती है। तो ये जो एनर्जी है एटीपी की, ये फ्लैजिला को मूव करवाती है। Is that clear? Clear और not? Please tell the comment section, are you getting और नॉट? अब यहां पे ये टॉपिक यहां तक खत्म होता है। अब आगे बढ़ते हैं। अब एक और सवाल मन में आता है, यहां तक तो आपने क्या समझ लिया, यहां तक तो आपने यह समझ लिया कि sea urchin की बॉडी के अंदर sperm था, बॉडी से बाहर आया, बाहर आके उसे हाई पीएच मिला और हाई पीएच में वो मोटाइल हो गया, यानी एक्टिवेट हो गया। लेकिन sperm अभी मोटाइल हुआ है, यानी अभी गाड़ी चालू हुई है। मान लो sperm एक गाड़ी है, कार है, तो अभी गाड़ी चालू हुई है, कार चालू हुई है, कार को जाना कहां है ये कैसे पता चलेगा? सही बात है, आपके घर के बाहर कार खड़ी है, <clears throat> कार को स्टार्ट कर दो, मैं बोल दूं कार को स्टार्ट कर दो, तो आपने कार को मोटाइल कर दिया, एक्टिवेट कर दिया। बट आप मेरे से पूछोगे भाई जाना कहाँ है, वो कैसे होगा, वो कैसे पता चलेगा? तो अगला सवाल यही उठता है, ओनली द मोटिलिटी स्टार्टेड, सिर्फ मोटिलिटी आई है, नॉट द डायरेक्शन, डायरेक्शन नहीं आया है, यानी उसे कहां जाना है ये उसको नहीं पता है। तो how does sperm acquire the direction to move, sperm में ये डायरेक्शन कहां से आती है मूव करने की? अब अगला सवाल हमारा ये है जिसका आंसर अब हम देखते हैं। क्लियर? चलिए फिर इसका आंसर खोजते हैं। देखिए डायरेक्शन जो आती है ना वो एक खास तरह के केमिकल से आती है जिसका नाम है sperm एक्टिवेटिंग पेप्टाइड, शॉर्ट में कहते हैं S A Ps, sperm activating peptides. इसमें ये सैप, sperm एक्टिवेटिंग पेप्टाइड अलग-अलग होते हैं, ह्यूमंस में भी होते हैं, माइस में होंगे, sea urchin में भी होते हैं। ये जो पेप्टाइड्स हैं, ये जो प्रोटीन्स हैं, ये एग सिक्रीट करता है, they are secreted by the egg. और हम बात कर रहे हैं sea urchin की। किसकी बात कर रहे हैं हम? हम sea urchin की बात कर रहे हैं। तो sea urchin के केस में जो मॉलिक्यूल है उसे बोला जाता है रीसैक्ट। क्या बोलते हैं? रीसैक्ट बोलते हैं, रीसैक्ट। ये रीसैक्ट जो होता है ये लगभग 14 अमीनो एसिड का एक पेप्टाइड होता है। ध्यान रखना, लगभग 14 अमीनो एसिड का एक पेप्टाइड होता है in the sea urchin called Arbacia punctulata. नाम याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट। अर्बेशिया पंक्चुलाटा नाम का एक sea urchin है, उसके एग से निकलता है और ये मॉलिक्यूल ही होता है जो sperm को अपनी तरफ खींचता है। Sperm इसको सेंस करता है क्योंकि ये एग से निकल रहा है, तो जब एग से निकल रहा होगा तो आप इसे सेंस करते करते एग की तरफ भी जा सकते हो, तो आप एग की तरफ चले जाते हो, ठीक है। तो sperm इसकी लोअर कंसंट्रेशन को सेंस कर लेता है और लोअर से हायर कंसंट्रेशन की तरफ जाने लगता है, और ऐसे जाते जाते वो एग के पास पहुंच जाता है। क्लियर हुआ यहां तक? <clears throat> ओके, आपकी स्क्रीन पे आप अभी देख पा रहे हो, it is the sea urchin Arbacia punctulata. Sea urchin है अर्बेशिया पंक्चुलाटा, इस तरह से नजर आता है ये।
ठीक है, इस तरह से नजर आता है। चलिए एक एक्सपेरिमेंट देखते हैं करके, एक एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं, समझते हैं कि भाई ये sea urchin जो है <clears throat> इसका जो रीसेक्ट है वो आखिर काम कैसे करता है। देखो, मान लो मैं समुद्र से एक ड्रॉप लेता हूँ वाटर की। Suppose I take a drop of water from the sea. Now this drop of water contain the numerous sperms of sea urchin. इस बूंद में, पानी की एक छोटी सी बूंद में जो समुद्र से मैंने निकाली है, इसमें हजारों हजारों sperm हैं sea urchin के। मैं इस बूंद को, इस ड्रॉप को माइक्रोस्कोप की स्लाइड पे रख देता हूँ। आप देख सकते हैं नीचे एक माइक्रोस्कोपिक स्लाइड बनी हुई है, इस पे रख देता हूँ मैं और फैला देता हूँ। जब ये sperm आपस में घूम रहे हैं, आपस में इनमें कोई डायरेक्शन नहीं है, ये सर्कुलर मूवमेंट दिखा रहे हैं। जब sperm को कोई डायरेक्शन नहीं मिलती तो वो सर्कुलर मूवमेंट दिखा रहा होता है। यहाँ तक की कहानी क्लियर हो गई ना, क्या हो रहा है यहाँ? आगे चलिए, आगे। अब देखो मैंने क्या करा, मैंने माइक्रोस्कोप की स्लाइड में, जो मेरे पे स्लाइड थी जहाँ पे sperm थे बहुत सारे, मैंने किसी एक छोटी सी जगह पर, छोटे से पॉइंट पर रीसेक्ट को डाल दिया। यानी मैंने किसी तरह से पाइपिट से या किसी दूसरे टाइप के पाइपिट लाइक स्ट्रक्चर से ऐसे यहाँ पे रीसेक्ट को थोड़ा सा डाल दिया, कुछ कंसंट्रेशन। तो उसका रिजल्ट ये निकला, sperm जो है अट्रैक्ट हो गए toward the egg, sorry toward the resact. Resact की तरफ आकर्षित हो गए sperm, इकट्ठा होने लगे। तो ये चीज इस बात को प्रूव करती है, ये चीज इस बात को बताती है कि जी resact is the molecule which gives the direction to the sperm. ठीक है, गिलबर्ट के अंदर इसके एक्सपेरिमेंट दिए गए हैं, एक्सपेरिमेंट देख लो। ये देखिए, यह है पहला एक्सपेरिमेंट, हालाँकि पहला इमेज एक्सपेरिमेंट का। साइंटिस्ट ने क्या करा, वही सेम जो मैंने अभी बताया, माइक्रोस्कोप की स्लाइड पे एक ड्रॉप डाल दी वाटर की जिसमें sea urchin के sperm थे। अब आप जरा ध्यान से देखो, यहाँ पे आपको एक पाइपिट लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, दिख रहा है, ये रहा। फिर साइंटिस्ट ने क्या करा, इस पाइपिल, पाइपिट लाइक स्ट्रक्चर पे जहाँ पे मैंने दिखा रहा हूँ ये, यहाँ पे रीसेक्ट डाला और थोड़ा थोड़ा करके डाला। पहले डाला लो कंसंट्रेशन, फिर डाला मिडल कंसंट्रेशन, फिर डाला हायर कंसंट्रेशन, इस तरह से चेक करने के लिए कि किस तरह से मूवमेंट हो रही है sperm की। तो आइए देखिए, सबसे पहले डाला 20%, कितना डाला?
20% रिसेक्ट, यानी ये मान लो कि 20 मॉलिक्यूल डाले समझने के लिए, 20 मॉलिक्यूल इतने ज्यादा नहीं होते, तो ये पाया sperm का अट्रैक्शन थोड़ा थोड़ा हो रहा है, यहां पे हो रहा है, यहां हो रहा है, यहां हो रहा है, हो रहा है ना, जगह जगह sperm थोड़ा थोड़ा अट्रैक्ट हो रहा है। देन इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद साइंटिस्ट ने 20 की जगह कर दिया इसको 40, 40% कर दिया, थोड़ा ज्यादा कर दिया, थोड़ा बढ़ा दिया। तो फिर क्या पाया, और ज्यादा sperm अट्रैक्ट हो रहे हैं, और ज्यादा भीड़ लगा रहे हैं यहाँ पे, और ज्यादा बंच बना रहे हैं। देन साइंटिस्ट ने क्या किया, पूरा ही डाल दिया, यानी 90% कर दिया। तो 90% कर दिया रिसेक्ट को, तो क्या पाया, पूरा यहां पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा हो गया sperm का, पूरा मेला लग गया यहाँ पे। तो ये चीज इस बात को प्रूफ कर रही है, ये चीज इस बात को अच्छी तरह से डिक्टेट कर रही है कि जी रिसेक्ट ही वो चीज है जो sperm को अट्रैक्ट करती है, डायरेक्शन देती है, एक्टिवेशन भी देती है। आप इस चीज से कंफ्यूज मत करना, मैं आपको बताता हूं, एक और बात बताता हूं। बहुत सारे ऑर्गेनिज्म में sperm की एक्टिवेशन और sperm की डायरेक्शन सिंगल मॉलिक्यूल देता है। कुछ केसेस में अलग-अलग चीजें भी देती हैं। जैसे हमारे केस में, हमारे केस में sperm को एक्टिवेट क्या कर रहा था, पीएच, हाई पीएच, और sperm को डायरेक्शन कौन दे रहा है, रिसेक्ट। लेकिन यहां पे रिसेक्ट जो है sperm के अंदर एक्टिवेशन भी ला सकता है, दोनों काम ये कर सकता है, जरूरी नहीं है एक ही काम करे, ठीक है। वो बताने के लिए अलग-अलग बताया है, अदरवाइज ये काम एक ही साथ भी होते। अब इस वाले क्वेश्चन को बताइए क्या है इसका आंसर, और इस क्वेश्चन के साथ आज का सेशन हम क्लोज करेंगे और फिर हम कल आएंगे, और मुझे इंतजार रहेगा आपके वैल्यूएबल सजेशन का। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा क्लास कैसी लगी, बुरी लगी तो बताइएगा, अच्छी लगी तो बताइएगा। जो भी आपको कमी दिखती है क्लास के अंदर, जो भी आपको लगता है कि इंप्रूव करने की जरूरत है, मुझे जरूर बताइएगा, मैं उस पर काम करूंगा, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन है, बताइए इसका आंसर क्या है आपके अकॉर्डिंग। ये क्वेश्चन आया जून 2020 में। तहसीन ने बताया ऑप्शन नंबर 3, इन एकाइनोडर्म्स, एकाइनोडर्मेटा में sperm direction is provided by, sperm के डायरेक्शन कौन देता है? तहसीन ने थ्री बताया है, शिप्रा ने थ्री, मुस्कान ने रिसैक्ट। ओके फाइन, ठीक है, तो सभी लोग ठीक कह रहे हैं। सवाल ध्यान से पढ़िए। एकाइनोडर्म में sperm डायरेक्शन कौन देता है? डायरेक्शन, तो आंसर विल बी रीसैक्ट, ये देता है, ठीक है। अदरवाइज अगर वो एक्टिवेशन पूछता तो पीएच आंसर हो सकता था उसका, लेकिन वो डिपेंड करता है क्वेश्चन पे, और रीसैक्ट जो है वो भी sperm को एक्टिवेट करता है, जरूरी नहीं कि पीएच ही करे। तो आज का सेशन यहीं तक करते हैं, इसका अगला पार्ट कल आएगा दोस्तों। आपको सेशन पसंद आया तो प्लीज लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब तो जरूर करिएगा। अब मैं आपसे कल मिलता हूं फिर नए पार्ट के साथ, नए अगले पार्ट के साथ, ठीक है। Any suggestion, anything if you want to say, you can tell your suggestion, whether it is positive or negative, all are welcome. Thank you Shipra, thank you Tehseen, thank you so much, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ठीक है, फिर मैं आपसे कल मिलता हूं दोस्तों, सेकंड पार्ट।